हेलो बच्चों, यह concept video continuity equation and Bernoulli's principle पर आधारित है। Continuity Equation के बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले आप ये चित्र देखिए आपकी स्क्रीन पर। जी हाँ बच्चों, यहाँ पर मैंने एक टैप से, एक नल से एक पाइप को जोड़ रखा है। बच्चों याद करिए, बचपन में आपने एक खेल तो ज़रूर खेला होगा, आप पाइप से बहने वाले पानी के साथ ज़रूर खेले होंगे, अपने दोस्तों को भिगाया होगा। लेट जैसे कि पाइप के एक सिरे को जिससे कि पानी निकल रहा है, इनिशियली अगर आपने उसको नॉर्मली होल्ड कर रखा है तो वो एस वन डिस्टेंस तक पानी निकल कर जाता है। फिर दो डिस्टेंस पर खड़ा आपका एक दोस्त था, आपका मन किया कि आप उसे भिगो दें। आपने क्या किया, आपने पाइप के एंड को कंप्रेस किया और देखा कि पानी दूर तक जा रहा है और आपका मिशन पूरा हो गया अपने दोस्त को भिगोने का। बट कभी आपने सोचा इसके बारे में कि कंप्रेस करने से जो वाटर निकल रहा है आपके पाइप से वो ज़्यादा डिस्टेंस क्यों कवर कर रहा है? सोचना चाहिए था। इसी का जवाब हमें मिलेगा बच्चों equation of continuity and Bernoulli's principle में। आइए इसी प्रश्न का हल ढूँढने का प्रयास करते हैं। एक पाइप हम कंसीडर करते हैं नॉन यूनिफॉर्म एरिया की, यानी कि जो क्रॉस सेक्शन का एरिया है पाइप का वो चेंज हो रहा है यहाँ पे। इस पाइप में अगर आप एक एंड, पहले एंड को देखें तो उसका एरिया है ए वन और उसके दूसरे सिरे को देखें तो उसका एरिया है ए टू। ए वन पहले एंड से फ्लूइड एंटर करता है वी वन वेलोसिटी से और दूसरे एंड से फ्लूइड एग्जिट करता है, बाहर निकलता है वी टू वेलोसिटी से। अगर मैं आपसे पूछूँ कि टी टाइम में एक सर्टेन वैल्यू होगी टाइम की, टी टाइम में फ्लूइड एंटर करते वक्त कितना डिस्टेंस चला होगा, तो बहुत आसान है जवाब, वी वन टी इतना डिस्टेंस फ्लूइड हमारा पाइप में एंटर करते वक्त चला होगा। सिमिलरली वाइल एग्जिटिंग, पाइप से बाहर निकलते वक्त फ्लूइड ने वी टू टी इतना डिस्टेंस चला होगा। तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी ये कहती है that the rate at which mass enters a system is equal to the rate at which mass leaves the system. यानी कि जिस दर से, जिस हिसाब से, जिस रेट से मास एंटर कर रहा है पाइप के एक एंड से, उसी रेट से मास एग्जिट करेगा। या आसान भाषा में कहूँ बच्चों कि जितना मास टी टाइम में पहले एंड से एंटर करता है उतना ही मास टी टाइम में दूसरे एंड से बाहर निकलना चाहिए। सो मैथमेटिकली हम इसे लिख सकते हैं d m by d t while entering should be equal to d m by d t while leaving.
अगर इस सिद्धांत पे बिलीव करा जाए कि rate of mass while entering is equal to rate of mass while leaving, तो मैथमेटिकली सॉल्व करने पे बच्चों हमें ये इक्वेशन मिलती है। तो बच्चों इस इक्वेशन के वेरिएबल्स पे एक नज़र डालते हैं, समझते हैं कि ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पर लेफ्ट साइड में rho one A one V one T. अब बच्चों पहले तो आप ये समझिए कि हमने माना है कि फ्लूइड की density while entering is rho one, तो रो वन हो गई फ्लूइड की डेंसिटी, ए वन हो गया पाइप के स्टार्टिंग एंड का, बिगनिंग एंड का क्रॉस सेक्शन एरिया। और बच्चों याद करिए फिगर में मैंने आपको बताया था V one T is the distance travelled by fluid while entering in time T. चूँकि हम टी समय में मेजर कर रहे हैं तो हमने माना टी टाइम में चूँकि वो we one velocity से एंटर करता है फ्लूइड, तो we one T इतनी डिस्टेंस वो चला होगा। तो A one V one T बच्चों ये रिप्रेजेंट करता है overall volume of fluid that has entered the pipe, and volume multiplied by density is mass. So rho 1 A1 V1 T, this represents, this represents the amount of fluid entering, the mass of fluid entering into the pipe. तो सिमिलरली चूँकि हमने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से ये सीखा है, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी ये कहती है कि जितना मास एंटर कर रहा है उतना ही मास लीव करेगा, उतना ही मास एग्जिट करेगा पर्टिकुलर टाइम में। तो राइट साइड में हमने लिखा है rho two A two V two T, इसका मतलब है this represents the mass which is exiting, which is coming out of the pipe. Liquid is an incompressible fluid, ये हमारा एजम्पशन है कि इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी सिर्फ इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड्स के लिए लागू होगा। तो हमारे इस एजम्पशन से हमें यह सुविधा मिल जाती है कि हम rho one is equal to rho two ले पाएँ। तो बच्चों चूँकि rate of fluid entering is equal to rate of fluid exiting, यह सिद्धांत हमें इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी देता है। इसका मतलब ये है कि दोनों ही इक्वेशंस को राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में टाइम से, टी टाइम से डिवाइड करना होगा, और ऐसा करने पे हमें फाइनल इक्वेशन मिलती है A one V one is equal to A two V two. This is equation of continuity for an incompressible fluid.